हलो मेरा दाम डॉक्टर दीपर केड़कर है मैं मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मोहन वैसनमुक्ति तग्य हूँ आज मैं आपको पताने वाला हूँ एक असाधारण मनोविकार के बारे में जो लगता असाधारण है मगर वो कौमनली दिखाई जाता है सरसामा ने उपसे काफी लोगों को दिखाई जाता है इसको क्रानिक फटिक सिंड्रोम तो क्रानिक फटिक सिंड्रोम मतलब ऐसा एक छे महने से ज्यादा यदि आपको ठकान महसूस हो रही है ठकान लगती है और पूरा जैसी ताकत निकाली गई शरीर में से ऐसा आपने को छे महने छे महने ऐसा लगता है छे महने से ज्यादा समय हो चुका है तो उसको बोलते है क्रानिक फटिक सिंड्रोम इसमें होता क्या है कि उसमें लक्षन आपको बताता हूं इसमें होता क्या है कि ख्याल नहीं रहता काम में फिर भुलक कड़ पना आता है और काम करने के बाद में बहुत थकान महसुस होती है मतलब जैसा काम करने की जो ताकद है वो पचास प्रतिशत कम हो जाती है यूछ परशक्ति हीन होना, जोडों में दर्थ, और कोई काम करने की इच्छा नहीं होना, और थोड़ा सभी काम कर गया तो तो यूजली ये बिना कारण चलो हो जाता है, वन जो कोई कारण नहीं होता, कभी ऐसा होता है कि एक और बुखार आ जाता है, और बुखार के बाद म बिमारी शुरू हो जाती है और सभी तरह की जाच करने के बावजुद भी इसमें कुछ निकलता नहीं है मतलब शरीर में कुछ भी निकलता नहीं है इसमें क्या होता है कि एक तो निन अच्छे होती नहीं है और निन अच्छे नहीं होने के बाद में पियाली अपे फीर सुबह जब उठे तो फ्रेश नहें लगता है तो सुबह फरेश नहे लगना नीन अच्छी नहीं होना ऐसे सबेर उठने के बाद में आसा लगता है कि नीन हुई नहीं फिर कभी पेट में पचन नहीं होना ज्यादा संदास को लगना मतलके टोईलेट होना या टोईलेट होना या थिन थिन धिन या भूख नहें लगना ऐसी लिडिन होना मतलक काफी काल्य है शघरीख बीमारियां उसके लक्षन Saili सोह साथ फखाम यह इसका में लक्षन है फखान लगना called लगना और भूलग attracting and और ख्याल ने रहना, ख्याल नहीं दे सकना कोई भी चीज के उपर, वो दिखाए देता है, ये 15 दिन महना बर ऐसा किसी को हो सकता है, मूर कम ज़्यादा हो गया तो, क्यों कोई कारण हो गया अपने आसपास में, फेल हो गया, कोई नुकसान हो गया, प्रमोशन ने मिला, टांसपर हो गयी, या जगड़ा जंजट हो गया, प्रापरडिका मैटर है, कोट के सार गये, तो फिर ऐसा होता है, वो एक डिप्रेशन का पार्ट होता है, मगर बिना कुछ वजह, कुछ वजह नहीं होने के बावजुद भी, 15 दिन महना पर हो गया, और उसके बाद में भी ये 6 महने तक ऐसा चल रहा है, तो उसको क्रानिक फटिक सिंड्रों ऐसा बोलते हैं, इसमें बिमारी, ये बिमारी का इलाज क्या है, तो इसमें साइको थेरेपी, मतलब मानसोग चार करना जुरूरी है, मानसोग चार करना, सपोर्ट करना वो वेक्ति को, एक्जरसाइस रोज करते हैं, कसरत करते हैं, एक्जरसाइस करना, अच्छा खाना देना, अच्छा खान और निराशा के मतलब डिप्रेशन की जो दवाई है एंटी डिप्रेशन वो कभी-कभी इस्तेमाल करके फायदा होता है तो मेडिटेशन, साइको थेरेपी, मांसोग चार, कुछ दवाईयां और एक्टिव लाइफ जिदी वो जीता है तो उससे काफी सारा फायदा होता है कोई भी किसम की उसके लिए सब तरह की जाच करना जरूरी है जैसा थैरर की बैमारी है वो देखना है थैररी बैमारी है क्या या बाकी कोई बदन में और बिय्मारी है इसलिए सब तरह की जाच, खुन की जाच, एक्सरेय, रिपोर्ट, सब करने के बाद में उसमें कुछ मिलता नहीं है और तबी भी उसको थकान लगती है, फिर हपन बोल सकते कि एक रॉनिक फटिक सिंड्रोम है यह तो हुंबा कहा है कि कोई शरीक बिमारी है और अपन लगती है, और काफी सरह ऐसे प्राबले में जिसके कुछ वजह नहीं मिल दी है उसको साइकेट्रिस के पास में लेके जाना, उसका इलाज करना यह वीडियो आप लोगों को जरूर शेयर करो, उनको फायदा होंगा अब वाटसेप पे डालो, यूट्यूब पे डालो, यह अपना फेस्बूक पे डालो इसकी लिंक और लोगों को शेयर करो, ताकि काफी लोग इसका फायदा उठा सके और अपना जीवन अच्छा कर सकेंगे कि सब्सक्राइब करो, थैंक्यो वेरी मच्च